जो मारा मोटर स्टार्टर होता है उसमें अच्छी क्वालिटी का तेल डालना चाहिए अगर उसको हम सुखा ही चला देंगे तो उसकी लाइफ बहुत ही गट जाएगी जाओं तेल के साथ 5 साल चलता है बिना तेल के वो मुश्किल से एक या डेड़ साल ही निकाल पाएगा यह हमने के टी सी आई क्वालिटी मोटर स्टार वेल लिया है इसके कुछ विशेस्ताइं दे रखी है जैसे सरल प्रीचालन दूल वनमी रही ते फिल्टर किया हुआ वनाजमने वाला कंटेक्ट से अधिक चलता है तापमान कम रखता है स्टार्टर के उमर बढ़ाता है इस उसके अंदर जोड़ मिट्टी भी जाएगी जो उसके पतिया होती है उनके प्रो चिपकेगी तो वो जो करंट को रोकेगी वो तो उससे उसमें स्पार्किंग होगी और उसकी जो हमारी मोटर चलने का भी खत्रा रहेगा ऐसे ही अगर वो मोटर स्टार्टर ज्यादा गरम ह तो वहां भी उसकी जो है दिक्कत हो जाएगी उसमें इससे हमारी मोटर चलने का खत्रा रहेगा इसमें कुछ बात दिख लिख रहें जैसे डालने से पहले वेल टेंग को कपड़े से साफ करें तेल का गरम नह करें तेल का निशान तक बरें पुरानी तेल के साथ नहीं मिल दें अगर आपने अच्छी क्वाल्टी का तेल डाला है तो इसको बदलने कोई जरूरत नहीं है आपको लगे की तेल बिलकुल ही काड़ा हो गया है उसका रंग टोटली चेंज काड़ा या हरारा ऐसा हो गया है जैसे मैं दूसरा जो पुराने वाड़ा है वो दिखा का जो पैक है यह सो रुपे के आता है क्या हमने ठीक लिया है या गलत है अगर आपको इस बारे में कोई जान करी हो तो हमें प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं इसके उपर भी बेंटेक्स की ब्रेंडिंग कर रखी है ठीक ठाक्सी क्वाल्टी है पहले जो मजबूताती दे लेकिन अब इसको थोड़ा सा तो क्वाल्टी पे कंप्रमाइज किया है कंपनी ने वाकि ऐसा नहीं है कि बहुती बेकार्शा हो गया है यह बुल मलाके ठीक ठ अब जाक्साई है यह यह उनिस सो बैसेट से अपने प्रोड़क्ट बना रही है इसमें एक लिटर आजाता है यह तो नहीं वाड़ी बॉतल होगी इसमें देख रहे हैं बिल्कुल साफ है यह वाड़ा है पुराना इसका प्लर थोड़ा चेंज हो गया है अगर आप इसमें देख पारे हो तो यह इतना भी जादा चेंज नहीं हो आए यह बिल्कुल काड़ा हो गया हो या फिर कुछ इसमें कुछ कचरा में दोड में टी ऐसे कुछ मिल गई हो अगर इसका आप देख पारे हो तो रंग कुल मिलागे ठीक ठाकी है अगर आपके पास अच्छी क्वाल